Welcome to the online class students. आज हम पढ़ने वाले हमारी क्लास फिफ्थ की इंग्लिश का chapter a genie whom no one liked का पार्ट टू। तो स्टूडेंट्स, हमने पहले पार्ट में क्या देखी थी? स्टोरी देखी थी जीनी की, कि एक जीनी था, उसके साथ क्या प्रॉब्लम थी, उसकी एक खासियत थी। हमने देखा था कि ये पर्टिकुलर जीनी किस चीज़ के लिए फेमस था, इसकी खासियत क्या थी। हमने देखा था इसकी खासियत थी चीज़ों को बिगाड़ देना, चीज़ों को खराब कर देना। जब भी वो किसी से पूछता था, मैजिक लैम्प जो भी रब करता था कि तुम्हारी विश क्या है, तो वो जब उसकी विश पूरी करता था, उसको जो चीज़ लाके देता था वो बहुत ही ज़्यादा धूल से भरी होती थी, बहुत गंदी होती थी, ठीक है। तो लोग पसंद ही नहीं करते थे, उस मैजिक लैम्प का इस्तेमाल करना पसंद नहीं करते थे, ठीक है। तो वो उसने क्या किया, वो बहुत सालों तक बाहर ही नहीं आया क्योंकि कोई इस्तेमाल करके रब ही नहीं कर रहा था, किसी को जरूरत ही नहीं पड़ रही थी। यहाँ पे हमने अपना फर्स्ट पैरा एंड किया था। नेक्स्ट हम शुरू करते हैं यहाँ पे हमारा जो नेक्स्ट पैराग्राफ है, one day a lonely boy named Pankaj. अब एक लड़का है, यहाँ बताया जा रहा है पंकज, उसके दोस्त नहीं है, वो अकेला है। लोनली मीन्स अकेला जो लड़का है। फाउंड the lamp, उसको जो है वो लैंप मिला, ठीक है, जिसमें जीनी रहता था। He heard the sad cries of genie. अब यहाँ पे बता रहे हैं उस लैम्प के अंदर क्या जीनी रो रहा था, बहुत दुख में था। उसको वो आवाज आई बाहर पंकज को उस लैम्प से कि जो जीनी है वो अंदर बैठा बैठा क्या कर रहा है, अंदर रो रहा है। उसने क्या सुनी, उसकी रोने वाली आवाज। So he decided to try to become his friend. यहाँ देख रहे हैं पंकज का भी कोई दोस्त नहीं और जीनी भी रो रहा है। तो वो क्या निश्चय करता है, डिसाइड मतलब निश्चय करना, कि वो क्या कोशिश करेगा जीनी का दोस्त बनने की, बिकम his friend, उसका दोस्त बनने की वो कोशिश करेगा, मित्र बनने की कोशिश करेगा। The wish he asked to be granted was to be able to enter and leave the lamp. अब यहाँ बोल रहे हैं कि उसने क्या विश मांगी, उसकी क्या इच्छा थी पंकज की, विश रब, उसने लैंप रब करके इच्छा मांगी कि मेरी सिर्फ यही इच्छा है कि मैं लैंप के अंदर आ जा सकूं। एंटर मतलब जाना और लीव मतलब निकल पाना। I could be able to enter and leave the lamp, क्योंकि वो जीनी से मिलकर उससे दोस्ती करना चाहता था। The genie was happy to grant his wish. अब जीनी जो है बहुत खुश था उसकी इच्छा पूरी करने के लिए। क्यों? क्योंकि पहली चीज तो उसको बहुत टाइम से जो लैंप है उसका इस्तेमाल नहीं हुआ, दूसरी चीज कोई उसके घर के अंदर आना चाह रहा है, तो इसके लिए बहुत खुशी की बात थी। As soon as Pankaj entered the lamp, जैसे ही पंकज जो है उस लैंप के अंदर घुसा, he could see what was the genie's problem. उसको जीनी जो थी, जो जिन था, उसकी जो मुश्किलें थी, प्रॉब्लम क्या थी, वो इतना गंदा क्यों रहता था, उसके बारे में जो है पंकज को पता चला। It wasn't that he was a bad genie, problem ये नहीं थी कि वो एक अच्छा जिन नहीं था। It was just that he was untidy, बात इतनी थी बस वो गंदा सा रहता था, साफ सुथरा नहीं रहता था। In the lamp everything was thrown all over the place. अब वो जो लैम्प था, जीनी का घर था, हर चीज इधर उधर फेंकी हुई थी। Whether it be jewellery, books, boats और कैमल्स, हर चीज जो जो भी जीनी के पास तो सब कुछ होता है, जेवर, किताबें, बोट, नाव, ऊँट, कैमल्स, ये सब चीजें हर जगह फैली हुई थी। It was clear that the place had not been clean for years. ये चीज तो साफ थी कि जो जगह है उसको सालों से साफ नहीं किया गया, लैंप के अंदर की जगह को। Pick up anything and a cloud of dust would fly up. अब आप कोई भी चीज उठाओगे तो उधर से बहुत सारी धूल मिट्टी हवा में उड़ने लगेगी, क्योंकि सब चीज बहुत टाइम से ऐसे पड़ी पड़ी गंदी हो गई थी। तो एक बार वापस देख लेते हैं। एक दिन एक लड़का था पंकज, जिसके दोस्त नहीं थे, उससे वह लैंप मिला। उसने उसमें से जीनी की रोने की आवाजें सुनी, तो उसने निश्चय किया कि वो उसका दोस्त बनेगा। और उसने क्या इच्छा मांगी? उसने इच्छा मांगी कि वो बस लैंप के अंदर और बाहर आ जा सके। जीनी को बहुत खुश हुई, खुशी हुई ये चीज, विश जो है, इच्छा जो है उसकी पूरी करके। जैसे ही पंकज है जो लैंप में घुसा, उसने देखा कि प्रॉब्लम क्या थी। प्रॉब्लम ये नहीं थी कि वो गंदा जिन था, प्रॉब्लम ये थी कि उसका जो घर था लैंप के अंदर हर चीजें, बहुत सारी चीजें इधर उधर फेंकी हुई पड़ी थी और बहुत सालों से ऐसी पड़ी थी। तो कोई भी चीज अगर वो उठाता, पिकअप एनीथिंग, कोई भी चीज उठाता तो बहुत सारा धूल का जो है एक बादल फॉर्म हो जाता, वहां पे एक बादल बन जाता। ठीक है, ये तो हमने सेकंड पैराग्राफ देखा। नेक्स्ट हम देखते हैं हमारे पास क्या बताया जा रहा है यहाँ। पंकज वाज सरप्राइज, पंकज को बहुत ही ज्यादा आश्चर्य हुआ, वो आश्चर्यचकित हो गया। The genie felt ashamed and apologized. जीनी को बुरा लगा और उसने माफी मांगी कि वो जो उठा रहा है चीजें उस पे वो धूल से भरी हुई है। He said that, उसने क्या बोला? He said that, यहाँ पे हमें देख रहे हैं जीनी और जो पंकज है, यहाँ बहुत गंदगी है। He said that genie's job was very important. उसने क्या बोला? एक जिन का जो काम है, एक जिन का जो कार्य है वो बहुत ही ज्यादा आवश्यक होता है एंड उसके पास क्या है, सफाई करने का समय नहीं होता and he had no time for cleaning.
But Pankaj remembered his mother mother's advice. Pankaj की जो माँ है उन्होंने उसको एक राय दी थी, मदर ने एडवाइस दी थी। He told the genie that it was important to keep all his things in order. उसने जीनी को बताया, माँ की क्या एडवाइस थी कि हर चीज को सुव्यवस्थित रखना बहुत ही ज्यादा आवश्यक है। He told the genie that ये बहुत ही आवश्यक था to keep all the things in order and so they decided to give the place a good clean. अब उसकी माँ की ये बात सुन करके वो भी जीनी भी खुश हुआ और उसने भी निश्चय किया कि अब इस जगह को अच्छे से सफाई करते हैं, हम इसको अच्छे से साफ रखते हैं। It took them quite a few days. उनको काफी ज्यादा दिन लग गए। ऐसे नहीं था कि वो एक ही दिन में साफ हो गया, उनको कुछ दिन लगे इसे साफ करने में। It took them quite a few days. When they finished, everything was gleaming. Everything was gleaming मतलब चमक रही थी हर एक चीज। Everything was gleaming, ठीक है, इन इट्स करेक्ट प्लेस। हर चीज अपनी जगह पे पड़ी थी और बहुत चमक रही थी जब उन्होंने पूरी सफाई कर दी थी। Now it was very easy to find whatever gift was asked for. अब वो हर चीज अच्छे से, जो भी गिफ्ट पूछते हैं लोग उसे अच्छे से ढूंढ पा सकता है। And to get it without breaking anything. और जो भी गिफ्ट विफ्ट है वो सब अंदर से निकाल के दे देंगे बिना किसी चीज को तोड़े। And a cloud of dust would not fly up. और जो धूल का जो बादल है वो नहीं ऊपर उठेगा, है ना, धूल का जो बादल है वो ऊपर नहीं उठेगा। And so the genie began to be respected and liked once more. इसके बाद क्या हुआ, जीनी जब हर चीज लोगों को अच्छे से देने लगा तो इसके बाद जो लोग हैं उसे और पसंद करने लगे और उसकी इज्जत करने लगे। He learned that nothing great can be achieved without order. उसको एक चीज का विश्वास हो गया कि हर जो भी चीजें हैं, कोई बड़ी चीज हम बिना व्यवस्था के व्यवस्थित किए नहीं प्राप्त कर सकते। And cleanliness in all things, और हर चीज को क्लीन रखना है। हमने देखा ये किसने लिखी है, पेड्रो पैब्लो सैक्रिस्टन ने ये जो है लिखी है। किसने लिखी है, पेड्रो पैब्लो सैक्रिस्टन ने ये स्टोरी लिखी है। क्या देखा हमने, पंकज ने उसकी किस चीज में मदद की, हर चीज को साफ और व्यवस्थित करने में मदद की, जिससे कि वो क्या, किसकी राय थी ये, मदर राय, मदर्स राय, पंकज की माँ की ये राय थी। और अब जीनी को सब कोई पसंद करते हैं और उसकी इज्जत भी करते हैं। ओके स्टूडेंट्स, तो अब हम नेक्स्ट यहाँ देख लेते हैं इसके जो वर्ड मीनिंग्स हैं। इन ऑर्डर मतलब जैसे होना चाहिए, अपोलोजाइज मतलब माफी मांगना, ठीक है। फिर होता है अनटाइडी, अनटाइडी मतलब गंदा या फिर जो साफ नहीं होता। अचीव का मतलब होता है टू सक्सीड, यानी कि प्राप्त करना, अपनी जिंदगी में आपने कुछ प्राप्त किया है। जीनी क्या होता है, spirit with magic powers, genie jinn. Spoil मतलब बहुत ही गंदा या बिगाड़ देना। और गुड क्लीन का मतलब होता है किसी चीज की पूर्ण रूप से सफाई करना। ग्लीमिंग मतलब शाइनिंग यानी कि चमकती हुई। स्टूडेंट्स यहाँ पे हम क्वेश्चन आंसर देख लेते हैं। What was advice that Pankaj mothers give? To keep everything, हर चीज को to keep everything in order. Order में हर चीज जो है व्यवस्थित करके रखनी है। फिर देखते हैं why did genie feel ashamed? Because everything in the lamp, हर चीज जो लैंप में थी, in lamp was untidy. Next है हमारे पास what does the genie do? Grants the wishes of people. जो भी लोग मांगते हैं, जो भी लोगों की इच्छा होती है, grants the wishes of people, लोगों की जो भी इच्छा होती है उसको पूरा करता है। What happens when someone rubs a magic lamp? A genie appears. एक जीनी निकल के बाहर आ जाता है जब कोई भी एक मैजिक लैम्प को रगड़ता है। What do you think Pankaj asked the genie to let him enter the lamp? To be his friends. क्यों पूछा था उसने? क्योंकि उसने रोने की आवाज सुनी थी। टू बी हिज फ्रेंड, और उसका दुख बांटने के लिए, मित्र बनने के लिए उसने यह इच्छा मांगी थी। नेक्स्ट देखते हैं why did people begin to respect the genie again. इसका आंसर स्टूडेंट्स आपका होमवर्क है, ये वाला क्वेश्चन, लोग वापस जीनी की इज्जत क्यों करने लगे, ये आप बताएँगे। नेक्स्ट हम यहाँ देखते हैं fill in the blanks. Always speak the truth is a good advice. हमेशा सच बोलो, वो क्या है, एक अच्छी राय है। Neeraj dash for his rude behaviour. Neeraj ने क्या की, माफी मांगी, apologise for his rude behaviour. The teacher use the duster to rub the black board, साफ करने के लिए। Sunil keeps his thing in proper places, room never looks untidy. उसका रूम कभी गंदा नहीं दिखता। Mahesh does not chew gutkha. Mahesh gutka नहीं खाता। ही हैज कैसे टीथ, ग्लीमिंग यानी कि चमकते हुए टीथ, क्योंकि वो गंदी चीजें नहीं खाता है। नेक्स्ट देखते हैं ट्रू और फॉल्स लिखना है। So silly were his mistakes that no one like the magic lamp. True. Next देखते हैं one day a lonely boy name Raman found the watch. False. Pankaj को लैंप मिला था। The genie was happy to grant this wish. True. Genie her wish grant करने में खुश था। Pankaj did not remember his mother's advice. False. Pankaj को याद थी। He learned that nothing great can be achieved without order and cleanliness in all things. True. Okay students, तो हमने क्या पढ़ा था, a genie whom no one liked, उसको लोग कैसे पंकज की मदद से पसंद करने लगते हैं, और हमने सीखा था किसकी इंपॉर्टेंस, साफ सफाई की इंपॉर्टेंस इस पूरे चैप्टर में लिखी थी। फिर हमने ये जो क्वेश्चन आंसर किए हैं स्टूडेंट्स, इससे आप अपनी नोटबुक्स में अच्छे से करेंगे। Okay students, so that's all for today. Thank you and have a nice day.